अब हम देखेंगे इंटर क्वार्टाइल रेंज सतत श्रेणी कॉन्टिन्यूस सीरीज में कैसे ज्ञात करते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं अपन, जैसे वर्ग हो गया जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस और चालीस से पचास, ये अपना वर्ग हो गया। ठीक है, फ्रीक्वेंसी मान लेते हैं जीरो से दस की हो गई, दस मान लेते या आठ मान लेते, चार मान लेते, छह मान छह मान लेते, चार मान लेते और बारह मान लेते। ठीक, ये फ्रीक्वेंसी हो गई। अब मध्यिका में क्या करते थे अपन, सी एफ निकालते थे। यहां भी अपन क्या करेंगे, सी एफ निकालेंगे। ये सी एफ निकाल लिए, दस, दस प्लस आठ अठारह, अठारह और छह चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस, अट्ठाईस प्लस बारह चालीस। ये अपन सी एफ निकाल लिए। चलो ठीक है, सी एफ भी हो गया अपने। अब इसके बाद में अपन मध्यिका में क्या करते थे, एन प्लस वन नहीं करते थे अपन, एन ओ एन डिवाइड टू करते थे, प्लस वन नहीं करते कॉन्टिन्यूस सीरीज में। तो अपन यहां पर करेंगे क्यू वन में क्या करेंगे, small Q one, Q one में क्या करेंगे अपन, N plus N divide four, N plus one नहीं करेंगे अब की बार में, एन डिवाइड फोर। यहां पर देखो एन कितना है, चालीस डिवाइड चार कितना आया, दस। ठीक है, दस से ठीक बड़ी सी एफ कौन सी है, अठारह। ये अपना ये सेलेक्ट कर लिया अपन, मध्यिका में भी सेलेक्ट करते थे तो ये हो जाएगा क्यू वन, क्यू वन वाला वर्ग सेलेक्ट कर लिया अपन ने। ठीक है, चलो क्यू वन ज्ञात करते हैं पहले। ये सेलेक्ट करने के बाद में अपन क्या करते थे, क्या फॉर्मूला लगाते थे क्यू वन के लिए, मध्यिका के लिए क्या फॉर्मूला होता है, L one L one plus I divide F N divide two minus C, यह हो जाएगा एन डिवाइड फोर माइनस सी। ठीक है, यहां पर यह भी कह सकते हैं एन डिवाइड फोर अपन क्यू वन, तो अपन यहां भी कह सकते हैं क्यू वन Q one minus C, ठीक है, ये हो गया। चलो सोल्व करते हैं। एल वन है यहाँ पर लोअर लिमिट दस प्लस आई, आई है इनके बीच डिफरेंस इंटरवल कितना है दस का, दस प्लस एफ कितना है आठ, इसकी फ्रीक्वेंसी इस वर्ग की आठ, ठीक है। क्यू वन, क्यू वन कितना है अपने पास में निकल गए दस, ये ले लिए दस, ठीक है। सी, सी होता है इससे ठीक पहले वाली, ये भी दस है, चलो ठीक है। अब यहां पर देखो दस माइनस दस ये तो जीरो हो गया, दस डिवाइड आठ तो ये हो जाएगा दस प्लस दस डिवाइड आठ कितना होगा आठ, आठ पॉइंट सोलह, वन पॉइंट टू फाइव, ये हो जाएगा ग्यारह पॉइंट पच्चीस, ये हो जाएगा क्यू वन हो गया अपना, क्यू वन अपना हो गया ग्यारह पॉइंट पच्चीस। अब ऐसे क्यू थ्री निकालेंगे, क्यू थ्री में क्या करेंगे अपन, ये हो गया क्यू, क्यू थ्री, इसमें क्या करेंगे three N plus one divide four, ठीक है। यहां पर देखो एन कितना आ रहा है चालीस, तीन चालीस प्लस सॉरी प्लस वन नहीं करेंगे यहां पर, तो ये हो जाएगा थ्री एन, डायरेक्ट ले लेंगे थ्री एन, क्योंकि सतत श्रेणी में अपन प्लस नहीं करते। थ्री एन डिवाइड फोर हो जाएगा ये, यहाँ पर एन डिवाइड फोर हो रहा है, यहाँ पर हो जाएगा थ्री एन डिवाइड फोर, ठीक है। तीन इंटू एन अपने पास चालीस, तीन इंटू चालीस डिवाइड चार, ठीक है, एक सौ बीस ये हो जाएगा चालीस से एक सौ बीस और तीस अपने पास में क्यू थ्री हो गया तीस। अब यहां पर देखेंगे तीस से बड़ी ठीक बड़ी सी एफ कौन सी है, चालीस हो गया, इसको सिलेक्ट कर लेंगे, क्यू थ्री वर्ग हो गया अपना ये, ठीक है। अब क्या करें, क्यू थ्री के लिए क्या फॉर्मूला यूज करें, वही same formula L one plus I divide F, three N divide four minus C कर सकते हैं, या फिर क्यू थ्री माइनस सी कर सकते हैं, ठीक है। एल वन है अपना चालीस प्लस आई है दस, एफ बारह, क्यू थ्री कितना आ रहा है यहां पर तीस, सी कितना आ रहा है, इससे जस्ट पहले वाला, इससे जस्ट पहले का सी का मतलब होता है जो वर्ग अपन ने चुना है उससे ठीक पहले वाली सी है अट्ठाईस। चलो ठीक, ये हो जाएगा दो बीस चालीस प्लस बीस डिवाइड बारह, ये हो जाएगा चालीस प्लस बारह, बारह आठ, आठ छिक बहत्तर, फिर आठ बारह छिक वन पॉइंट सिक्स सेवन, तो ये हो जाएगा इकतालीस पॉइंट सड़सठ। ठीक है, क्यू थ्री भी आ गया। अब देख लेते हैं I Q R निकालना अपने को। I Q R, Q three minus Q one कितना आ जाएगा, इकतालीस पॉइंट सड़सठ माइनस ग्यारह पॉइंट पच्चीस, ग्यारह पॉइंट पच्चीस कितना हो जाएगा, सड़सठ में से पच्चीस यानी बयालीस और तीस पॉइंट बयालीस, सड़सठ में, हाँ ठीक है, ठीक है, तीस पॉइंट बयालीस अपने I Q R आ गया। अब coefficient of I Q R कैसे निकालेंगे, C O E double I, coefficient of I Q R, Q three minus Q one divide Q three plus Q one. ठीक है, इकतालीस माइनस सड़सठ, इकतालीस पॉइंट सड़सठ माइनस ग्यारह पॉइंट पच्चीस प्लस इकतालीस पॉइंट सड़सठ प्लस ग्यारह पॉइंट पच्चीस, इकतालीस पॉइंट सड़सठ माइनस ग्यारह पॉइंट पच्चीस डिवाइड इकतालीस पॉइंट सड़सठ प्लस ग्यारह पॉइंट पच्चीस कितना आ जाएगा, तीस पॉइंट बयालीस, ये हो जाएगा सड़सठ और पच्चीस बानवे, इकतालीस ग्यारह बावन, बावन पॉइंट बानवे। ठीक है, इसको काटने पर कितना आ रहा है, पॉइंट बीस, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव कुछ आगे आएगा। ठीक है, कैलकुलेटर से हो जाएगा आगे। ठीक है, इस प्रकार अपना क्या होगा, यहाँ पर coefficient of I Q R आ जाएगा और I Q R ऐसे निकल जाएगा, तीस पॉइंट बयालीस आ जाएगा, Q three minus Q one, और coefficient of I Q R हो जाएगा Q three minus Q one divide Q three plus Q one. इसको अपन आगे करना चाहिए तो तीस पॉइंट बयालीस पॉइंट पाँच पॉइंट फाइव ठीक है, यहाँ पर देखो आप दोबारा एक बार और समझ लेते हैं। जब अपने को कॉन्टिन्यूस सीरीज में आई क्यू आर निकालना है और coefficient of I Q R, I Q R का गुणक निकालना है, तो अपन क्या करेंगे, मध्यिका की तरह पहले सी एफ निकालेंगे। सी एफ निकालने के बाद में अपन क्या करेंगे, पहले Q one, small Q one ये निकालेंगे, N divide four, N plus one नहीं करेंगे यहाँ पर, एन डिवाइड फोर फिर आ जाएगा। ठीक, यह देखेंगे यहाँ दस आने के बाद दस से ठीक बड़ी सी एफ कौन सी है, वो अपना क्यू वन वर्ग हो जाएगा। क्यू वन वर्ग होने के बाद अपन मध्यिका की तरफ फॉर्मूला यूज करेंगे, L one plus I divide F bracket Q one minus C. ठीक है, एल वन लोअर लिमिट हो जाएगी, आई डिफरेंस हो जाएगा, एफ जो वर्ग चुना उसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, एफ हो जाएगी, और क्यू वन अपने पास दस निकल के आया माइनस सी, यानी जो अपने वर्ग चुना उससे ठीक पहले वाली सी एफ हो जाएगी। ठीक है, इस प्रकार अपन क्या करेंगे, क्यू वन निकाल लेंगे। क्यू वन का मान आया अपने पास में ग्यारह पॉइंट पच्चीस। इसी तरह अपन क्यू थ्री निकालेंगे। क्यू थ्री में क्या करेंगे, एन डिवाइड फोर करेंगे, इंटू एन को तीन से इंटू करेंगे, क्यू थ्री है इसलिए तीन से इंटू कर देंगे, तीस आ गया, वही फॉर्मूला यूज करेंगे। यूज करने के बाद तीस आने के बाद में देखेंगे इस तीस से ठीक बड़ी सी एफ कौन सी है, वही अपना क्यू थ्री वर्ग हो जाएगा। ये क्यू थ्री वर्ग, ये क्यू थ्री वर्ग हो गया। इसकी लोअर लिमिट है, ये फ्रीक्वेंसी है, और इससे ठीक पहले वाली सी एफ अट्ठाईस है। इस प्रकार अपन ये फिगर इस फॉर्मूले में सेट करेंगे तो अपने पास में इकतालीस पॉइंट सड़सठ क्यू थ्री निकल के आएगा। फिर अपन फॉर्मूला यूज करेंगे I Q R Q three minus Q one और coefficient of I Q R अंतर चतुर्थक विस्तार का गुणक हो जाएगा Q three minus Q one divide Q three plus Q one.